Hello guys, welcome back to our YouTube channel Khel station. So दोस्तों आज का हमारे यहाँ पे जो मैच होने वाला है वो गाइज यहाँ पे होगा हमारा इंडिया वर्सेस यहाँ पे नेपाल के बीच का मैच। तो मैं आज आपको बता दूँ ये वाला जो मैच है ना ये ग्रैंड के पर्पज़ से काफ़ी यहाँ पे शानदार मैच आपके लिए हो सकता है। अब देखो ग्रैंड के लिए कौन से मैच अच्छे होते हैं, चलो मैं आज आपको बताता हूँ। तो जहाँ पर आपको पता हो वन साइड यहाँ पे विनिंग होने वाली है, ये टीम यहाँ पे क्लियर यहाँ पे विन होगी। सो गाइस वो आपके लिए ग्रैंड के लिए काफ़ी अच्छे मैचेस होते हैं, ठीक है। सो आपको पता है देखो इंडिया वर्सेस नेपाल का मैच है, हर हाल में इंडिया ने यहाँ पे विन करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा pitch report, venue stats, probable lineups, players की form, head to head, player in the venue, high risk reward और स्मॉल का कॉम्बिनेशन। लेकिन गाइस देखो आपको जो स्मॉल का कॉम्बिनेशन वो आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना और पिन कमेंट, तो गाइज आपको वहाँ पर लिंक वहाँ पे मिल जाएगा, तो लिंक से ही ज्वाइन करना। बाकी गाइज और फेक चैनल काफ़ी सारे आपको वहाँ पे दिख जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले यहाँ से बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। सो गाइस जो पालेकले एक स्टेडियम, क्रिकेट स्टेडियम है, कैंडी के नाम से भी यहाँ पे जाना जाता है। तो यहाँ पे देखो स्पिनर्स को तो टर्न मिलता है यहाँ पर को, लेकिन एक चीज़ ये बता दूँ, स्पिनर को गाइस यहाँ पे सेकंड इनिंग में टर्न मिला है। फर्स्ट इनिंग में गाइस पेसर्स आपके काफ़ी शानदार होंगे। देखो जो पाकिस्तान और इंडिया वाला मैच हुआ था, हालांकि वो मैच तो एबडन हो गया, लेकिन उस मैच से गाइस हमने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी। अब वहाँ पे देखो पहले इनिंग में क्या हुआ था, एक भी विकेट स्पिनर्स को नहीं मिला था, ठीक है। अब वहाँ पर नसीम शाह को तीन विकेट मिले, यहाँ पे शाहीन अफरीदी को चार विकेट, बाकी हारिस रऊफ को वहाँ पे तीन विकेट मिले थे। तो आपने यहाँ पे देखा जो सारे विकेट मिले वहाँ पे मिले थे पेसर्स को फर्स्ट में। लेकिन अब इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे स्पिनर्स को विकेट नहीं मिलेंगे। स्पिनर को गए जितने विकेट यहाँ पे पेसर्स को मिलना फर्स्ट इनिंग में, उतनी ही जो भरपाई वो स्पिनर वहाँ पे करेंगे सेकंड इनिंग में। तो इसलिए दोनों को आपको कॉम्बिनेशन लेके जाना है, बट आपको ये चीज़ देके जाना है कि कौन फर्स्ट इनिंग बॉलिंग करा रहा है, कौन सेकंड इनिंग बॉलिंग आपको करा के देके जा रहा है। तो बात करते हैं यहाँ पर वेन्यू स्टैट्स की। तो आप देख सकते हैं टोटल मैच आप खेलेंगे तैंतीस, जहाँ पर बैटिंग फर्स्ट वाली टीम ने चौदह मैच विन करे हैं, चेजिंग वाली टीम यहाँ पे उन्नीस मैच विन कर गई है। एवरेज स्कोर की बात करें फर्स्ट बैटिंग टू फिफ्टी थ्री और हाई स्कोर गाइज यहाँ पे साउथ अफ्रीका था थ्री सिक्सटी थ्री सेवन। बात करते हैं यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न की, तो देखो अब यहाँ पे जो स्कोरिंग पैटर्न है वो थोड़ा डिपेंड करेगा कौन सी टीम यहाँ पे पहले बैटिंग करी है। अगर यहाँ पे नेपाल पहले बैटिंग करती है तो दो सौ से नीचे यहाँ पे स्कोर जा सकता है। अगर बात करूँ टीम इंडिया की, अगर वो यहाँ पे पहले बैटिंग कर रहे हैं तो गाइज वो यहाँ पे स्कोर तीन सौ से ऊपर यहाँ पे आराम से जाने वाला है। सो इस चीज़ को गाइज आपको यहाँ पे नोट करके चलना है, ठीक है। तो गाइज यहाँ से बात करते हैं नेपाल के प्लेयर्स की। सो गाइज देखो इंडिया के प्लेयर तो हर एक किसी को पता है कि कौन से प्लेयर को लेना है किसको नहीं लेना, लेकिन यहाँ पे जो सारा आपका गेम चेंज होगा ना, चाहे वो आपकी स्मॉल हो चाहे ग्रैंडिंग हो, गाइज वो यहाँ पर फंसेगी आपकी नेपाल के प्लेयर्स में। क्योंकि देखो जिसने यहाँ पे नेपाल का एक अच्छा प्लेयर यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया वो यहाँ पे मैच विन कर जाएगा, ठीक है। अब जो आज का मैच है आपको वहाँ पे इंडिया के प्लेयर्स पे नहीं फंसा, वो फंसा है नेपाल के। अब मैं आज आपको बताऊंगा कौन से आपको ऐसे प्लेयर जो आपको बैक कर रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे नाम आता है आसिफ शेख का। सो गाइस आसिफ शेख अगर बात करूँ बैटिंग से कुछ खास इतने परफॉर्मेंस नहीं दिखाया यहाँ पर को। उसके बाद चलते हैं भूटल की तरफ में। सो आप देख सकते हैं eight eight thirty five twenty seven.
उसके बाद आपको आरिफ शेख यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। तो ये आरिफ शेख और आसिफ शेख में थोड़ा कन्फ्यूजन होना, ठीक है। एक आपको विकेट कीपर कीपिंग करते हुए दिखेगा और एक यहाँ पे बैटिंग करते हुए, ठीक है। So batting sorry wicket keeping section से आप आसिफ शेख को यहाँ पे बैक कर सकते हैं। अब मैं आपको सिर्फ रीजन बताता हूँ क्यों। देखो अगर टीम इंडिया पहले बैटिंग में करती है तो मेरे को नहीं लगता ईशान किशन की अब बैटिंग आ पाएगी, क्योंकि जो जो टॉप ऑर्डर है वो यहाँ पर मेरे को नहीं लगता है नेपाल से आउट हो पाएगा, ठीक है। सो हम यही प्रेडिक्शन करेंगे तो यहाँ पे आसिफ शेख आपके लिए काफ़ी अच्छे ऑप्शन बन जाएंगे। इससे पता क्या होगा, आपके लिए जो एक इंडिया का एक प्लेयर है या फिर एक बॉलर है उसके लिए यहाँ पे जो जगह वो बन जाएगी, क्योंकि आपको अगर सात प्लेयर लेने हैं तो वहाँ पर आपके लिए एक एक्स्ट्रा यहाँ पे बेनिफिट मिल जाएगा अगर आप आसिफ शेख को बैक करते हैं तो। फिर गाइस यहाँ बात करेंगे भूटल की, भूटल को आप यहाँ पे करके जाएंगे इग्नोर, आरिफ शेख को भी गाइस यहाँ पे इग्नोर करेंगे, लेकिन उसके बाद में रोहित कुमार को आप यहाँ पे ट्राई करके जा सकते हैं। उसके बाद में एक प्लेयर और है जो यहाँ पे एस कामी आपको दिखता है ना, ये आपको दिखेगा नंबर चार या नंबर पाँच पर बैटिंग करते हुए। और गाइस इसी प्लेयर ने हमको लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा वहाँ पे विन करवाया था, तो इसलिए कामी को बैक कर सकते हैं। बाकी के मल्ला को अगर आप चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑलराउंडर की थोड़ी सी वैल्यू काफ़ी अच्छी हो सकती है। बाकी यहाँ पे जो गुलशन झा इसको ड्रॉप करके जाएंगे, डिसिंग एरी मेरे को नहीं लगता कुछ खास यहाँ पे पिक रहने वाले हैं। कामी को मैंने बता दिया आपको बैक करना है, लमी छाने को आप बैक करके जा सकते हैं। अब यहाँ पे देखो कहीं पे क्या करेंगे, अगर आप ग्रैंड खेले तो कहीं पे के करण केसी को भी ट्राई करके चले जाना, क्योंकि केसी एक ऐसा बॉलर है जो टीम इंडिया के यहाँ पे थोड़े से बड़े बल्लेबाजों को भी यहाँ पे थोड़ा तंग करके जा सकता है, इसलिए करण केसी के ऊपर थोड़ा फोकस करना। तो गाइस ये मैंने आपको बता दी प्लेयर्स। अब बात करते हैं हमारी टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन साथ में उनके फॉर्म्स की। तो टीम इंडिया की तरफ से यहाँ से गाइस बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे देखो तो गाइस यहाँ पे जो हेड टू हेड के रिकॉर्ड्स है ना इसको इग्नोर कर देना, क्योंकि हेड टू हेड के रिकॉर्ड्स नेपाल के खिलाफ नहीं है। तो यहाँ पे आपको फोकस करना है वेन्यू पे और टीम इंडिया के रिसेंट फॉर्म पे। अब देखो गाइस यहाँ पे लास्ट मैच जैसे अपडेट हो गया था, लेकिन मेरे को लगा फिर भी वहाँ से हमको काफ़ी अच्छी चीज़ मिल सकती है। तो रोहित शर्मा की अगर बात करें तो गाइस रोहित शर्मा के यहाँ पे ग्यारह रन है। उसके बाद अगर बात करूँ, देखो मैंने स्कोर कार्ड यहाँ पे अपडेट नहीं करा है, क्यों नहीं करा तो अपडेट मैच गाइस वहाँ पे कोई यहाँ पे लिखा नहीं होता तो इसलिए। लेकिन मैं आपको बताता हूँ रोहित शर्मा और गिल आपको पता है कि यहाँ पे रोहित शर्मा तो फिर भी यहाँ पे ठीक खेल गया। अब ठीक क्या मतलब ये मेरा कहना मतलब है जिस तरीके से गिल ने यहाँ पे बैटिंग करी ना वो बैटिंग यहाँ पे रोहित शर्मा नहीं करी। अब गिल ने देखो क्या करा, तीस के ऊपर यहाँ पे प्लस बॉल के लिए, उसके बाद भी गाइस वहाँ पर को टिका नहीं और वहाँ पर अपना विकेट खो के चला गया। अगर गाइस देखो जब आप इतना सेट हो चुके तो कम से कम आपको एक लंबी वहाँ पे पारी खेल के जानी चाहिए। बात करते गाइस विराट कोहली की, सो विराट कोहली का आप बोल सकते हो थोड़ा लग भी रहा था। और गाइस अगर आप उसका वेन्यू देखें ना, वेन्यू रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट गाइस मेरे को लगता नहीं है कि विराट कोहली जैसे प्लेयर को वहाँ पे ऐसे वेन्यू की उस यहाँ पे मैटर करेगा। और जब सामने टीम यहाँ पे नेपाल हो तो मेरे को लगता है गाइस यहाँ पे विराट कोहली आपके लिए काफ़ी अच्छे सी पिक बन सकते हैं अगर बैटिंग फर्स्ट आती है तो। बात करूँ अय्यर की, सो गाइस अय्यर भी लास्ट मैच काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे के जा पाए थे, जिनसे उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा थी, बट वो फ्लॉप है। और लेकिन गाइस एक चीज़ ये ध्यान रखना, मैंने आपको बताया था ईशान किशन और हार्दिक पांड्या, ईशान किशन से तो उम्मीद ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी, लेकिन हार्दिक पांड्या से मेरे को काफ़ी उम्मीद थी। और मैंने आपको बताया था विराट कोहली हार्दिक पांड्या कैसे प्लेयर हैं, जब हमारी टीम कभी लड़खड़ाती है ना तो ये दो पे ऐसे प्लेयर जो आपको निकालते हैं, ठीक है। सो अगर आप यहाँ पे देखते हो उनके वेन्यू के स्टार्ट सो गाइस यहाँ पे इन्होंने दो मैच खेले और दो विकेट निकाले। और एक चीज़ ये देखना, ये आपको पता है बॉलिंग कराते हुए देखेंगे एक से दस ओवर में, सो वहाँ पर को काफ़ी इनके पास अच्छे चांस होते हैं वहाँ पे विकेट्स निकालने के, तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन मटीरियल बन सकता है। अगर ईशान किशन की बात करूँ तो गाइस इसका ओडीआई में रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा था। अगर आपको याद होगा वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ भी पूरी टीम वहाँ पे स्ट्रगल कर रही थी, बट ईशान किशन तीन के तीन मैच वहाँ पे फिफ्टी प्लस यहाँ पे स्कोर कर गया था। लेकिन गाइस वो क्या था कि उसका बैटिंग पोजीशन वहाँ पे थोड़ा अलग था, लेकिन यहाँ पे अलग है। लेकिन गाइस इसने बैटिंग पोजीशन से बिल्कुल भी यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ने दिया और जो इसका मोमेंटम था वो यहाँ पे इस तरीके चलाया। बात करें गाइस जडेजा की, सो जडेजा का अगर आप फॉर्म देखो तो लास्ट में जो गाइस यहाँ पे इसने तेरह चौदह वहाँ पे रन बनाए थे और बॉलिंग तो खैर आई नहीं पाई। सो गाइस यहाँ पे इनके बॉलर्स की क्या बात करें, क्योंकि लास्ट मैच किसी प्लेयर ने यहाँ पे बॉलिंग नहीं करी थी, ठीक है। बाकी हमें आपको रिसेंट फॉर्म बताता हूँ तो मोहम्मद सामी का भी ठीक है, लेकिन जो इन्होंने डिसीजन लिया था ना इसको सामी को ना खिला के शार्दुल ठाकुर को खिलाने का, वो मेरे को लगता थोड़ा सा बेकार रहा था। तो अब गाइस यहाँ से बात करते हैं हमारी टीम की। तो टीम देखो हमारे विकेट कीपिंग सेक्शन में मैंने आसिफ शेख को लिया, जैसे मैंने आपको बताया। अब यहाँ पे हमारी जो टीम क्रिएशन है वो यहाँ पे थोड़ा बदल सकता है, लेकिन उससे पहले आज पूछ लेता है हमारा give question. So guys give में आपको बताना है, रैंडम कमेंट आपके मैं यहाँ पे निकालूंगा, जिसका भी गाइस यहाँ पे बेस्ट कमेंट होगा उसको यहाँ पे विनर बनाया जाएगा। तो देखो इसमें आपको करना क्या है गाइस, एक वैलिड कमेंट और एक लाइक जरूर कर देना और गाइस सब्सक्राइब तो जरूर करके चलना और साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, क्योंकि ये मैच खिलाने के लिए काफ़ी यहाँ पे अच्छा होने वाला है। और गाइस साथ में आपको जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वहाँ पे सब जगह फॉलो कर लेना। बात करें बैटिंग सेक्शन है तो विराट कोहली आपको दिखेंगे वाइस कैप्टन, शुभम गिल आपको यहाँ पे दिखते हैं और फिर यहाँ से रोहित शर्मा। अब ये मेरा सिनेरियो कब का है, जब यहाँ पे टीम इंडिया बैटिंग फर्स्ट करेगी उस समय का। रोहित शर्मा, विराट कोहली मेरे सीवीसी यहाँ पे रहने वाले, शुभम गिल को मैंने बैक करें। लेकिन देखो इस मैच में ना शुभम गिल भी आपके लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन मटीरियल बन सकता है, तो ग्रैंडिंग में जरूर इनको रोटेट करना। फिर ऐसे बात करूँ ऑलराउंडर में तो आपके पास यहाँ पे डी सिंह एरी हैं और हार्दिक पांड्या मैंने बैक करा हुआ है। फिर यहाँ पे चलते बॉलिंग सेक्शन की तरफ में, तो इस बॉलिंग सेक्शन आपको यहाँ पे दिखाई देगा जसप्रीत बुमराह हमारे पास है, कुलदीप यादव और मोहम्मद सिराज, लमिछाने एंड यहाँ पर को एस कामी हमारे पास आपको दिख जाते हैं। तो गाइस बाकी अगर आप देखो पहले बॉलिंग आती है तो जसप्रीत बुमराह और हार्दिक पांड्या को भी आप यहाँ पे सीवीसी रोटेट कर सकते हैं, या फिर बुमराह या फिर सिराज को इस तरीके से आप यहाँ पे रोटेट करके जा सकते हैं। और उसके बाद में फिर यहाँ पे कुलदीप यादव को हटा देना, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में जब बॉलिंग आ रही है तो स्पिनर्स को उतनी ज़्यादा हेल्प नहीं मिल रही है, ठीक है। सो ये चीज़ आपको लेके जानी है। बाकी ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys, best all of for your match.